रियक्शन टीवी वालों का बहुत शुक्रिया मेरे प्यारे भाई और मां और बहनों से मैं गुजारिस करता हूँ कि आप लोग इतनान रखें और भरोसा रखें इंशालला डॉक्टर नहरा सेखापा जब भी भी रिलिज होंगी आपके पैसे मिल जाएंगे हमारे पैसे मिल जाएंगे और मैंने एक चीच कल वीडियो में सुना और मुझे सुनकर बहुत तकलीफ हुई कि एक जिंगूर बठा हुआ है मीरा रोड में वो जिंगूर जो है क्या नाम है आउटी नभी को बारे में कंप्लेन दिया था ये चंद पैसे के लिए मेरे भाई और इन्वस्टरों को बहिताने के लिए ये काम क्यों कर रहा है मेरे कुछ समझ में नहीं आ रहा है मा को बहन को बेटी को बहु को ये बीच में क्यों लाते है मेरे कुछ समझ में नहीं आता है क्योंकि ये जो है अब जब कुछ नहीं मिलता है तो बहन को बीबी को और मा को ये लोग यूज करना चालू कर दिये हैं तो मैं इन लोग से ये कहना चाहता हूँ कि हमारी और तुम्हारी लडाई है तो मा और बहन को और बीच में क्यों लाते हूँ और दूसरी चीज जब कि उसने एक चीज और कहा कि ये है वो है दुनिया भर की बखवासें कर रहा है तो ये बखवास करके कुछ फाइदा नहीं है और कल जो है एक हैदराबाद का जिंगूर वो जिंगूर कहता है NIA का जाँच होगी CBI का जाँच होगी तो जिंगूर मैं तुसे ये कहना चाहता हूँ कि जिंगूर ये कोट और फैसला करेगी इंशालला हाई कोट फैसला करेगी तेरी योकात नहीं है जिंगूर कि तुसी भी आई जांच करा सकता है या और कुछ जांच करा सकता है तो मेरे प्यारे भाई और मा और बहनों अब ये कुछ नहीं पाता है तो जूटी जूटी बातें करता है बहकी बहकी बातें करता है कि ये करेंगे वो करेंगे असल इनका मकसद यही है कि इंवस्टरों को बहलाना और फुसलाना तो मेरी मा और बहनों से मैं गुजारिस करता ह कि इनकी बहकावे में न आएं ये यमाईयम के दलाल हैं और दलाली करेंगे आज चार महिना खतम हो गया, खतम होने को आया मेरी माँ और बहनों और भाईयों गुजारिस कर रहे हैं, रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप मुसल्मानों का साथ दें, लेकिन मेरे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि यमाईयम एक दम चुप्य क्यों साधी ही है और कुछ बोलती हैं, अखिर क्यों नहीं बोलती है, मेरे कुछ समझ में नहीं आता है आज दो लाख इंवस्टर, उसकी फैमिली, बीस लाख अफराद, आज बहुत परेशान हैं और परेशानी का सामना कर रहे हैं, लेकिन मेरे कुछ समझ में नहीं आ रहा है मेरे भाई कि ये मुसल्मानों का, हम लोग क्या सोचें की, ये जो है मुसल्मानों के रहबर हैं, बिल्कुल नहीं, ये रहबर नहीं हैं, ये बेसक मुसल्मानों के दुस्मन है ये आज चार महिना खतम होने को आया, लेकिन एक भी जबान नहीं कुलता है, कि मेरी इसमें कुछ हाथ नहीं है, या हाथ है, कुछ भी आज तक बयान नहीं देता है, मेरे कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो मेरे प्यारे भाई और मा और बहनों से मैं गुजारिस करता हूँ, कि आप लोग इत्मनान रखें और भरोसा रखें, और सभी मिलकर दौा करें, इंशालला हमारी डॉक्टर नौरा सेख आपा, जो भी उनके हक में होगा, वो कोड़ फैसला करेगी, इंशालला और ये जिंगूरों, ये खटमलों की आवकात नहीं है, ये कुछ भी नहीं कर सकते हैं, जो भी है, इंशालला कोड़ और कानून हमें नया गिलाएगी, इंशालला हमें उमीद है और भरोसा है, और इस भरोसे पे हम लोग कायम हैं, लेकिन ये खटमल और ये मच्छड, ये जिंगूर, जो है डेली ना डेली, एक-एक बखवास करते रहते हैं, तो इन जिंगूरों, इन खटमलों के बहकावे में आप लोग ना हैं, आप लोग इतना लखे हैं, बरोसा रखे हैं, मेरे भाई और माँ और बहनों, मैं ना तो कोई M.B. हूँ, ना तो कोई D.S. हूँ आपके जैसा मासूम मैं भी एक इनवस्टर हूँ, मैरे भी बहुत काफी पैसे लगे हैं, लेकिन मेरी परेशानी क्या है, और लोगों की परेशानी क्या है, तो मैं सब समस्ता हूँ, लेकिन ये M.I.M. जो है, एकदम चुप्ती साधे हुई है, कुछ बोलती नहीं है, नहीं बात नहीं, आने वाले एलेक्शन में इन्शालला हम अपनी ताकत दिखा देंगे और बता देंगे, इन्शालला, और जो है, मैं यहीं कहूंगा, कि मेरी माँ और बहनों और भाईयों से घुजारिस करता हूँ, कि आप लोग जो है, आप किसी को भी वोट दे दें, ल हमारा तरीका है, और इनको सबक सिखाने का तरीका है, तो मैं लियाजा आप लोग से घुजारिस करता हूँ, कि आप लोग इतनान रखाएं, और भरोसा रखाएं, और ये खटमाल, और ये मच्छड, ये काकरूज, जो है, कभी एपनी वहन को खड़ा करेंगे, कभी एपनी आउटी नभी भाई, आपके हम लोग साथ में हैं, आप फिकर ना करें, ये जिंगूर, ये खटमल, कुछ भी आपका नहीं कर सकते हैं, और इन्शालला, जैसे आपके उपर इल्जाम ये लगाया है, इन्शालला, उसकी भी जांच होगी, हम लोग भी उसकी जांच इन्शालला, आप इतना रखें, और ये खटमल जो है, कह रहा था कि बाबु भाई साबिर खान, जो है, उनकी दूसरी भी भी है, सभा करके कोई, तो देखो, ये लोग कैसे कैसे इल्जाम लगाते रहते हैं, ये खटमलों का ये ही काम है, और ये ही काम करेंगे, तो ये कातुल में ध्याम ना दें, ये खटमल है, और ये खटमल को जब फून नहीं मिलेगा, तो ये जो है, रेंगते रहते हैं, तो ये रेंगने का काम करेंगे, मेरे भाई और मेरी माँ, और मेरी बैनों, आप लोग इतना रखाएं, और बढ़ा सा रखाएं, इन खटमलों को आ झाल